नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Pk educational youtube channal पर। दोस्तों सबसे पहले तो अगर आप लोगों ने मेरे youtube channal को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे youtube channal को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को ज़रूर प्रेस करें। नमस्कार दोस्तों, लास्ट वीडियो पे हमने बात की थी डायग्राम पे, उसके टाइप्स एंड यूटिलाइजेशन पे। आज जो प्रैक्टिकल का ये हमारा सेकंड वीडियो है, इसमें हम बात करने वाले हैं मेथड ऑफ डाटा इंटरप्रिटेशन पर, आंकड़ा विश्लेषण की विधियों पे। तो दोस्तों मेरे साथ वीडियो के अंत तक बने रहे और अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। तो दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आंकड़ा, आंकड़े जो है वो किसी क्षेत्र विशेष या तथ्यों से संबंधित अंक समूह होते हैं, जिसके प्राप्ति के मुख्यतः क्या है, दो स्रोत क्या है कहे जाते हैं या होते हैं। फर्स्ट है प्राइमरी डाटा सोर्सेज और सेकंड है सेकेंडरी डाटा सोर्सेज, प्राथमिक आंकड़ा स्रोत और द्वितीय आंकड़ा स्रोत। इनके बारे में हम क्या है संक्षेप में नेक्स्ट वीडियो पे बात करेंगे। लेकिन आंकड़े प्राप्त करने के बाद हमें क्या है उन आंकड़ों से परिणाम प्राप्त करने के लिए प्राप्त आंकड़ों का विश्लेषण करना होता है, तभी हमें क्या है आंकड़ों से उचित निष्कर्ष निकाल सकते हैं और उसका उचित ढंग से क्या प्रकाशन और प्रस्तुतिकरण कर सकते हैं। आंकड़ा विश्लेषण की अगर बात की जाए तो उसके लिए अनेक विधियों को क्या है प्रयोग में लाया जाता है, जिसमें से सांख्यिकी विधि क्या है एक महत्वपूर्ण विधि है, जिसके क्या है आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। हमारे सिलेबस के अंतर्गत जो है UGC NET का जो सिलेबस है, मुख्यतः तीन सांख्यिकी विधि का क्या है जिक्र किया गया है। फर्स्ट है measure of central tendency, केंद्रीय प्रवृत्ति के माप। सेकंड है measure of dispersion, प्रकीर्ण के माप। और फोर्थ है measure of correlation, सहसंबंध के माप। सबसे पहले हम बात करेंगे measure of central tendency पे। Measure of central tendency क्या है? केंद्रीय प्रवृत्ति का माप से हमारा अभिप्राय समग्र सांख्यिकी श्रेणियों के माध्यम से है। इसे जो है वो सांख्यिकी औसत या स्टैटिस्टिकल एवरेज भी कहा जाता है। फिर बात आती है कि हमें इसकी जरूरत क्यों पड़ती है, क्या इंपॉर्टेंस है इसकी केंद्रीय प्रवृत्ति के मापों की। तो देखिए सबसे पहले जो है इसकी बहुत विधियां जो क्या है माध्यमों पर आधारित है, इसीलिए इसे क्या है साइंस ऑफ एवरेज भी कहा जाता है।
इसके द्वारा क्या है, हम किसी श्रेणी का क्या है औसत ज्ञात कर सकते हैं, इसीलिए भी क्या है इसकी इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है। उसके बाद है माध्यों की सहायता से दो या दो से अधिक श्रेणियों या संख्याओं को क्या है हम तुलनात्मक रूप से अध्ययन कर सकते हैं, इसीलिए भी इसकी इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है। भावी योजना और नीतियों के निर्धारण में भी केंद्रीय प्रवृत्ति के माप महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, तो इसलिए भी क्या है इसके जो इंपॉर्टेंस है वह बढ़ जाती है। केंद्रीय प्रवृत्ति को ज्ञात करने के क्या है बहुत सारे माप है, मेजर या विधियां हैं, जिसमें से जो प्रमुख है वो तीन है, माध्य, माध्यमिका एंड बहुलक, मीन, मीडियन एंड मोड। सबसे पहले हम बात करेंगे मीन की, माध्य की। माध्य जो है वो वो मान होता है जो सभी मूल्य के योग कुल प्रक्षेपों की संख्या से क्या है विभाजित करने पर प्राप्त हो, उस संख्या को क्या है माध्य कहा जाता है। माध्य जो है वो मुख्यतः चार प्रकार के होता है। फर्स्ट जो है वो है arithmetic mean, geometric mean, harmonic mean और क्वाड्रेटिक मीन। सबसे पहले अगर बात की जाए अर्थमेटिक मीन की, समानांतर माध्य की, तो समानांतर माध्य जो है वो गणितीय माध्यम में सबसे महत्वपूर्ण और उपयोगी माना जाता है। आसान शब्दों में इसे क्या है औसत कहा जाता है। प्रत्यक्ष विधि से इसको निक, इसका जो निकालने की वो दो विधियां हैं, एक प्रत्यक्ष विधि और एक अप्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष विधि में जो क्या है आप यहाँ पे देख रहे हैं तो x बराबर है सिग्मा x बटा एन जो फॉर्मूला है वो लगता है, उसके आधार पे क्या है प्रत्यक्ष विधि में क्या है समानांतर माध्य निकाला जाता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे जो दे रखा है, एक तरफ क्या है नंबर ऑफ स्टूडेंट है और दूसरी तरफ क्या मार्क्स दे रखे हैं उनके। तो यहाँ पे जो जैसे टोटल जो मार्क्स है वो 900 है और टोटल जो स्टूडेंट है वो 5 है। जैसे x बराबर है नौ सौ बटा पाँच बराबर है एक सौ अस्सी। जब इसको इससे क्या भाग करेंगे तो क्या है हमारा समानांतर माध्य निकलेगा प्रत्यक्ष विधि से। दूसरा जो है वो है अप्रत्यक्ष विधि या लघु विधि भी इसको कहते हैं। इसमें जो है वो x minus A plus sigma D बटा एन सूत्र का जो क्या है प्रयोग किया जाता है। फिर नेक्स्ट जो है हमारा वो है ज्योमेट्रिक मीन, गुणोत्तर माध्य। किसी समक श्रेणी में गुणोत्तर माध्य उसके सभी मूल्य का मार्ग होता है जितनी उस श्रेणी में क्या है कुल संख्या होती है। इसके जो निकालने का जो सूत्र है वो है N under root X one X two X three, इसी तरह से एक्स एन जितनी भी क्या है संख्या हो। नेक्स्ट है measure of central tendency, next जो है वो है थर्ड जो है वो है हार्मोनिक मीन।
हारात्मक माध्य किसी समग्र श्रेणी में दिए गए मूल्यों के व्युत्क्रमों के समांतर माध्य का व्युत्क्रम उस श्रेणी का क्या है, एच एम कहलाता है। H M means harmonic mean कहलाता है। व्यक्तिगत जो श्रेणी में है वो इसको जो निकालने का जो सूत्र है वो है एन बटा one x one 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 बटा एक्स वन प्लस वन बटा एक्स टू प्लस वन बटा एक्स थ्री एक्स बटा वन बटा एक्स एन। ये जो फॉर्मूला है वो कभी-कभी क्या है एग्जाम में पूछे जाते हैं कि ये जो फॉर्मूला वो किस चीज़ का है, या कभी इस तरह का भी पूछा जाता है कि हार्मोनिक मीन निकालने का फॉर्मूला कौन सा है। तो थोड़ा इस पे क्या है ध्यान देना। फिर फोर्थ जो है वो है द्विघातिक माध्य, क्वाड्रेटिक मीन। किसी सांख्यिक श्रेणी में विभिन्न मूल्यों के वर्गों के समांतर माध्य का क्या है वर्गमूल जो है उस श्रेणी का द्विघातिक माध्य कहलाता है। इसका जो सूत्र है वो है क्यू एम बराबर है under root x one square plus x two square plus x three square plus x n square बटा एन। तो ये हमारा क्या है मीन था। अब सेकंड जो आता है वो आता है मीडियन, मध्यमिका। माध्यमिका जो है वो किसी समग्र श्रेणी को अवरोही या आरोही क्रम में व्यवस्थित करने के बाद जो मूल्य श्रेणी या मूल्य में स्थित मध्य में जो क्या है स्थित हो उसे श्रेणी का क्या है माध्यमिका मूल्य कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे जो संख्या दे रखी है नौ तीन चार पाँच आठ नौ ग्यारह पंद्रह, जब आप इसको क्या व्यवस्थित व्यवस्थित क्रम में लिखेंगे या घटते क्रम में या बढ़ते क्रम में, जैसे यहाँ पे क्या है बढ़ते क्रम में है, तो इसमें जो है बीच में जो संख्या है वह है आठ, तीन इधर है तीन इधर है, तो इसको क्या है मीडियन कहा जाएगा। आठ जो क्या है इसमें मीडियन होगा। व्यक्तिगत श्रेणी में जो है इसमें जो है m बराबर है एन प्लस वन जो सूत्र का है वो प्रयोग किया जाता है। और खंड श्रेणी में जो है अगर जो क्या है दिए गए मूल्यों में आवृत्ति दी जाती है तो इस जो विधि का क्या है अधिकतर प्रयोग में लाया जाता है। इसका जो सूत्र है एन प्लस वन बटा टू एन के स्थान पर आवर्ती संख्याओं का क्या है योग लगाया जाता है।
फिर नेक्स्ट जो थर्ड जो आ जाता है वो आ जाता है मोड। मोड जिसको हिंदी में बोलेंगे बहुलक। सांख्यिकी में बहुलक से हमारा अभिप्राय उस संख्या या मूल्य से है जिसकी दी गई संख्या में क्या है बार बार आवृत्ति हो या अधिकतम बार जो आता है उसे क्या है मोड या बहुलक कहा जाता है। जैसे यहाँ पे जो है एक संख्या दे रखी है दो चार पाँच एक दो चार तीन छः सात दो, तो इसमें जो क्या है सर्वाधिक आवृत्ति जो क्या है आपने देखनी है। तो अगर आप देखोगे तो दो जो दो है वो सर्वाधिक जो क्या है इस संख्या में बार बार आ रहा है, यानी कि तीन बार जो क्या है दो की आवृत्ति हो रही है। तो दो क्या है, बाकी जो है अगर आप चार देखेंगे पांच देखेंगे बाकी संख्या देखेंगे तो उनकी क्या है तीन बार किसी की भी आवृत्ति नहीं हो रही है। तो जो दो है उसको क्या है इस संख्या का बहुलक कहेंगे। तो ये हमारे क्या है सेंटर टेंडेंसी निकालने की प्रमुख तीन विधियां थी। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण है वो है क्वांटाइल्स विभाजक मूल्य। विभाजक मूल्य से हमारा अभिप्राय उन मूल्यों से है जो किसी समग्र श्रेणी या श्रेणी को दो या दो से अधिक समान भागों में बांटते हैं उसे क्या है विभाजक मूल्य कहा जाता है। समग्र श्रेणी के जितने भागों में बांटा जाता है उसे उसी नाम से क्या है संबोधित किया जाता है। जैसे चार भाग में बांटने पर चतुर्थक मूल्य कहा जाएगा, पांच भाग में बांटा जाए तो पंचमक मूल्य कहा जाए मूल्य कहते हैं, आठ में अष्टमक मूल्य, दस में दशमक, सौ में शतमक, इसी तरह से इसको जो ज्ञात करने का जो सूत्र है वो प्रथम चतुर्थक में जो क्या है ब्रैकेट शुरू एन प्लस वन ब्रैकेट बंद बटा फोर, और तृतीयक चतुर्थक में जैसे थ्री एन प्लस वन बटा फोर। नेक्स्ट जो आ जाता है तो हमारी ये थी सेंटर टेंडेंसी के माप। और नेक्स्ट जो आ जाता है वो आ जाता है measure of dispersion, प्रकीर्ण के माप। सबसे पहले प्रकीर्ण क्या है, किसी समग्र श्रेणी के माध्यम से उसका फैलाव, बिखराव या विस्तार, उसका विक्षेपण या प्रकीर्ण कहलाता है कि वो कितने उसमें क्या है फैला हुआ है। वो, उसका जो प्रयोग है मुख्यतः दो अर्थों में किया जाता है या दो स्थिति में किया जाता है। सबसे पहले विक्षेपण से दी गई श्रेणी के पदों के विस्तार का पता चलता है, इसीलिए क्या है विक्षेपण की क्या जरूरत पड़ती है। दूसरा जो है विक्षेपण श्रेणी के निकाले गए माध्य से विभिन्न पदों के विचलन के माध्य होते हैं, इसीलिए भी क्या है इसका ज्ञान होना बहुत आवश्यक होता है। सेंटर टेंडेंसी, सेंटर टेंडेंसी की तरह इसके भी ज्ञात करने की क्या है बहुत सारी विधियां हैं, जैसे रेंज, विस्तार या परास जिसको हिंदी में बोलेंगे, मीन डिविएशन माध्य विचलन, प्रसरण एवं अपसरण गुणांक जिसको वेराइनेस बोलेंगे, चतुर्थक विचलांक क्वार्टा क्वार्टाइल डिविएशन, मानक विचलन विचलन स्टैंडर्ड डिविएशन, लॉरेंज कर्व, इन सबको जो क्या है मैं ज़्यादा डिटेल्स नहीं बोलूँगा यहाँ पे, क्योंकि इनको अगर डिटेल्स बोलने लगे तो एक एक जो क्या है जैसे स्टैंडर्ड डिविएशन है, मीन डिविएशन है, इनको कराने में क्या है, इनको क्या कराने के लिए क्या है अलग से हमें क्या है वीडियो बनाना पड़ेगा। इसीलिए मैं यहाँ पे आपको ये सब क्या है जर्नली बता रहा हूँ ताकि आपको थोड़ा समझ आ जाए, और अगर आप बुक्स से देखें तो क्या है आपको समझ आ, आप अच्छे से क्या है समझ सके इसको। तो सबसे पहले जो है प्रकीर्ण के माप में अगर बात की जाए तो आ, सबसे पहले जो आता है वो आता है रेंज, विस्तार या इसको परास भी कहते हैं। परास क्या होता है? किसी समक श्रेणी में सबसे बड़े मूल्य लार्जेस्ट वैल्यू और सबसे छोटे मूल्य स्मॉलेस्ट वैल्यू के मध्य पाए जाने वाले अंतर को उस श्रेणी का क्या है परास या विस्तार कहा जाता है। उदाहरण के लिए यहाँ पे जो संख्या दे रखी है जैसे पैंतीस, तीस, चालीस, सैंतालीस, सत्तावन, साठ, पैंसठ में जो है परास क्या होगा। तो इसमें जो क्या है जो सूत्र जो प्रयोग होता है वो होता है रेंज बराबर है आर बराबर है L minus S, L means largest and minus S means smallest, यानी कि जो सबसे बड़ा होगा और उसको क्या है उससे क्या है सबसे छोटे को घटाना है। जैसे यहाँ पे हमारे पास है आ, सबसे बड़ा जो है वो है सिक्सटी फाइव और सबसे सबसे बड़ा है सिक्सटी फाइव और सबसे छोटा है थर्टी। तो इसमें से अगर इसको माइनस करेंगे तो हमारा कितना बचेगा थर्टी फाइव। तो थर्टी फाइव जो क्या है हमारा रेंज कहलाएगा, परास कहलाएगा इस संख्या का। सेकंड जो है वो है क्वार्टाइल डिविएशन, चतुर्थ विचलन। यह अपकीर्ण के माप की दूसरी विधि है जिसके द्वारा किसी समक श्रेणी का तृतीयक चतुर्थक क्यू थ्री क्वार्टाइल थ्री और प्रथम चतुर्थक क्वार्टाइल वन मूल्यों के बीच का क्या है अंतर बताया जाता है। यह जो क्या है अपकीर्ण के माप की दूसरी विधि है जिसके द्वारा किसी समक श्रेणी का क्वार्टाइल थ्री तृतीयक चतुर्थक और प्रथम चतुर्थक मूल्यों के बीच का क्या है अंतर बताया जाता है। थर्ड जो आ जाती है वो आता है मीन डिविएशन, माध्य विचलन। किसी श्रेणी में समानांतर माध्य, माध्यमिका एवं बहुलक से निकाले गए मूल्य के विचलन का समानांतर माध्य को उसका माध्य विचलन कहा जाता है, मीन डिविएशन कहा जाता है। मीन डिविएशन निकालते समय धनात्मक और ऋणात्मक जो चिन्हों पे है वो ध्यान नहीं दिया जाता, सभी को क्या है इसमें धनात्मक माना जाता है और उन्हें जो है इस तरह का जो क्या है चिन्ह से है वो निरूपित किया जाता है। इसे जो है वो हिंदी में डेल्टा कहा जाता है, डेल्टा।
व्यक्तिगत श्रेणी में जो इसको निकालने का जो सूत्र है वो है x बराबर है सिग्मा एक्स बटा एन की सहायता से क्या है मीन डिविएशन निकालते हैं। और खंडित श्रेणी में जो क्या है वो है क्वार्टाइल एक्स बराबर एक्स बराबर है sigma F one D X one बटा सिग्मा एफ की सहायता से क्या है एम डी निकालते हैं, मीन डिविएशन निकालते हैं। फोर्थ जो है प्रकीर्ण का जो माप है वो है स्टैंडर्ड डिविएशन, मानक। ये जो था हमारा वो था मीन डिविएशन, अब है स्टैंडर्ड डिविएशन। मानक विचलन प्रकीर्ण को मापने का सबसे वैज्ञानिक विधि मानी जाती है। इसमें भी क्या है मीन डिविएशन की तरह ऋणात्मक और धनात्मक जो मूल्य होता है उस पर क्या ध्यान नहीं दिया जाता, अपितु सभी को क्या है धनात्मक माना जाता है। किसी संपूर्ण श्रेणी के समांतर मानदेय से उसके विभिन्न पद मूल्यों के विचलनों के वर्गों को समानांतर मानदेय के वर्गमूल को उस श्रेणी का क्या है मानक विचलन या प्रमाण विचलन कहते हैं। फाइव जो है वो है कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन, विचरण गुणांक। किसी समक श्रेणी के मानक विचलन का जो वर्ग है उस श्रेणी या उस श्रेणी का क्या है प्रसरण कहलाता है। इसे द्वितीय विक्षेप घात भी कहता है। प्रक्षेप प्रसरण जो है वो विक्षेप के माप का एक क्या है निरपेक्ष माप होता है, जबकि जो विचरण गुणांक है वो प्रसरण के माप वेराइनेस के जो मापने का है वह एक सापेक्ष माप होता है। ये जो क्या है अंतर इसमें होता है बीच आ, क्या विचरण में और विचरण गुणांक में। फिर नेक्स्ट जो है इंपॉर्टेंट और आ जाता है वो आ जाता है लॉरेंज कर्व। यहाँ से जो है क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना रहती है, तो थोड़ा ठीक से देखें। इसको जो है मैं अलग से भी करवाऊंगा, इसकी मेथड वगैरह विधि वगैरह किस तरह से इसको तैयार करना है। लॉरेंज कर्व जो है विक्षेपण मापने की एक सामाजिक एक क्या है आरेखिक विधि है। इसका जो प्रयोग है वह सर्वप्रथम मैक्स और लॉरेंज ने किया था। इसी कारण जो क्या है इसे लॉरेंज कर्व के नाम से जाना जाता है। इसे क्या है क्यूमुलेटिव परसेंटेज कर्व भी कहा जाता है, संचय प्रतिशत वर्क वक्र भी कहा जाता है। इसका प्रयोग मुख्यतः जो क्या है वो धन, आय, लाभ आदि की असमानता को प्रदर्शित करने के लिए किया जाता है।
इसमें जो क्या है वो सबसे पहले जो है संचयी योग निकाले जाते हैं और उसके बाद क्या है उनका संचयी प्रतिशत निकालते हैं और उसके बाद जो क्या है एक्स और वाई ले गए और उनके जो क्या है विकर्ण को क्या है आपस में मिलाए गए। ये जो क्या है, ये जो रेखा है वो एक्स है और ये जो है वो वाई है, ये एक्स है और ये क्या है वाई है। अब इनके जो क्या है आपस में जो क्या है विकिरण हो गए, इसको विकिरण बोलेंगे, उसको क्या है आपस में मिलाते हैं और आपस में मिलाने के बाद क्या है संचयी आवृत्ति जो होती है, क्यूमुलेटिव परसेंटेज जो होता है, उसके आधार पर क्या है इनको आपस में मिलाया जाता है और एक कर्व खींचा जाता है जिसको क्या है लॉरेंज कर्व कहा जाता है। ये जो है नीचे ये लॉरेंज कर्व है। कभी-कभी ये जो है एग्जाम में लॉरेंज कर्व भी दिया जाता है और पूछा जाता है ये जो लाइन है वो क्या दर्शा रही है या ये जो लाइन है वो क्या दर्शा रही है। तो ये जो है ये लॉरेंज कर्व है और ये जो है बीच वाली जो लाइन है इसको जो है लाइन ऑफ इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन कहा जाता है। लाइन ऑफ इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन संवितरण की रेखा। जितना नज़दीक जो क्या है ये हमारा लॉरेंज कर्व है वो लाइन ऑफ इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन के होगा, उतना ही क्या है हमें पता चलता है कि डिस्ट्रीब्यूशन में जो है वो कितना अंतराल है। नेक्स्ट थर्ड जो है हमारा लास्ट वो है measure of correlation. ये बहुत इंपॉर्टेंट है और यहाँ से जो है काफ़ी बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो थोड़ा ध्यान से देखें। कॉरिलेशन जो है सहसंबंध जो है यह आंकड़ा विश्लेषण करने की एक और संख्यात्मक विधि है जिसके अंतर्गत यह ज्ञात किया जाता है कि किन्हीं दो या दो से अधिक समक श्रेणियों में क्या है आपसी संबंध है या नहीं है। अगर उनमें आपसी संबंध है तो किस प्रकार का है और उसकी दिशा और परिणाम क्या है। सहसंबंध जो है वो दो प्रकार का होता है या इसके दो प्रकार होते हैं, या किन्हीं दो संख्याओं के बीच जो क्या है वो दो प्रकार के सहसंबंध पाया जाता है। एक जो है वो धनात्मक और दूसरा जो है वो ऋणात्मक। फर्स्ट जो है वो है पॉजिटिव या डायरेक्ट कॉरिलेशन, इसको जो है धनात्मक या सकारात्मक सहसंबंध भी कहता है। जब एक श्रेणी के मूल्य में वृद्धि होती और दूस-, दूसरे श्रेणी के मूल्य में भी क्या है वृद्धि होने लगे, जब क्या है जैसे ए है और बी है, जब इसके जो मूल्य में क्या है वृद्धि होने लगे और इसके वृद्धि होने पे क्या है इसके मूल्य पे भी क्या है वृद्धि हो, या इसके जो मूल्य में क्या है माइनस या हम जिसको बोलेंगे ह्रास होने लगे और इसके मूल्य में भी क्या ह्रास होने लगे, तो इन पे जो संबंध पाया जाता है उसको क्या है हम धनात्मक संबंध कहते हैं। सेकंड जो है वो है नेगेटिव या इनवर्सल कॉरिलेशन या ऋणात्मक या नकारात्मक संबंध कहेंगे। जब जो क्या है वो पहली समक श्रेणी के मूल्य में वृद्धि हो और दूसरी समक श्रेणी के मूल्य में क्या है ह्रास हो, या पहली श्रेणी के मूल्य में ह्रास हो और दूसरी समक श्रेणी के मूल्य में क्या है वृद्धि हो, तो इस प्रकार के में पाए जाने वाले जो क्या है संबंधों को है वो ऋणात्मक सहसंबंध कहा जाता है, यानी कि ए और बी। जैसे इसमें क्या है वृद्धि हो रही हो और इसमें क्या है ह्रास हो रहा हो, या फिर इसमें ह्रास हो रहा हो और इसमें क्या है वृद्धि हो रही हो बी श्रेणी की जो संख्याओं में है, तो इस प्रकार का जो इनमें आपसी जो कनेक्शन पाया जाता है, जो संबंध पाया जाता है, उसको जो हम क्या कहेंगे वो कहेंगे नकारात्मक सहसंबंध। सहसंबंध ज्ञात करने के लिए जो क्या है वो मुख्यतः दो जो विधियां हैं वो प्रचलित है। फर्स्ट है Karl Pearson coefficient of correlation method, Karl Pearson की गुणांक विधि, और दूसरा जो है वो है Spear Spearman rank difference method, Spearman की क्या है कोटि अंतर विधि। इन दोनों को क्या है मैं अच्छे से करवाऊंगा अलग वीडियो में, एक में कार्ल पियर्सन की करवाऊंगा, एक में स्पीयरमैन की जो क्या है रैंक डिफरेंस मेथड जो है वो करवाऊंगा। थोड़ा यहाँ पे जो क्या है मैं जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा इंपॉर्टेंट है उसको थोड़ा मैं बताता हूँ। Karl Pearson coefficient of variation method में जो है यह जो विधि है वो सर्वप्रथम जो क्या है कार्ल पियर्सन द्वारा दी गई थी, इसीलिए क्या है इस नाम से इसको क्या है जाना जाता है। इसमें जो है वो दो समक श्रेणियों के मध्य क्या है सहसंबंध ज्ञात करने की जो क्या है इसको क्या है सर्वोत्तम सर्वोत्तम जो है विधि मानी गई है। यह समानांतर माध्य और मानक विचलन पर आधारित है। किस पे आधारित है? समानांतर माध्य और मानक विचलन पे, स्टैंडर्ड डिविएशन पे। तो ये थोड़ा नोट कर ले, ये भी कभी-कभी एग्जाम में पूछा जाता है कि किस पे आधारित है कार्ल पियर्सन का जो क्या है मेथड है।
इसके अनुसार सहसंबंध कॉरिलेशन जो प्राप्त करने की है या निकालने की है वो दो विधियां हैं। एक प्रत्यक्ष विधि जिसमें जो है इस जो सूत्र का वो प्रयोग किया जाता है, कॉरिलेशन बराबर है E D sigma D X D Y बटा under root sigma D X two गुणा E D sigma D Y two. ये जो फॉर्मूला है वो काफ़ी बार क्या है एग्जाम में पूछा जा चुका है कि ये जो फॉर्मूला है वो किसकी विधि का क्या है अनुसरण करता है, या कार्ल पियर्सन की जो क्या प्रत्यक्ष विधि में जो है कौन से सूत्र का प्रयोग किया जाता है। तो थोड़ा इसको क्या है नोट करें। कॉरिलेशन जो है वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो थोड़ा ध्यान से इसको देखें। फिर नेक्स्ट जो है ये तो थी प्रत्यक्ष विधि, और अगर लघु विधि की बात की जाए तो इसमें जो सूत्र का जो प्रयोग होता है वो होता है E D sigma D X D Y minus बराबर है sigma D X sigma D Y बटा एन। फिर सेकंड जो है वो स्पीयरमैन की क्या है कोटि आकार जो सहसंबंध विधि है, इसका जो प्रयोग है वो तब किया जाता है जब क्या है तथ्यों को संख्यात्मक रूप से व्यक्त नहीं किया जाता, जैसे ईमानदारी, सुंदरता, एकता, क्योंकि इस विधि में क्या है गुणात्मक चरों का संबंध ज्ञात किया जाता है। इसमें क्या है गुणात्मक चरों का क्या है सहसंबंध ज्ञात किया जाता है। इसमें जो क्या है जैसे पहले थी इसमें क्या है संख्यात्मक है, और ये जो क्या है उसमें गुणात्मक है, तो इसका जो प्रयोग है वो कब किया जाता है जब तथ्यों में क्या है तथ्यों को क्या है संख्यात्मक रूप से क्या है व्यक्त नहीं किया जाता हो। तो ये भी क्वेश्चन बनता है कि कौन सी विधि जो क्या है गुणात्मक रूप से गुणात्मक चरों को क्या है सहसंबंध दर्शाने के लिए प्रयोग में लाई जाती है। तो यह स्पीयरमैन की कोटि आकार अनुसंबंध विधि। इसका जो सूत्र है वो यहाँ पे दे रखा है, तो इसको आप थोड़ा ध्यान से देख ले, कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। फिर सहसंबंध प्रदर्शन करने की जो विधि है कि उसको किस तरह से प्रदर्शित किया जाता है, यहाँ से भी जो क्या है काफ़ी बार जो ये एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो जैसे देखिए जैसे अगर किन्हीं दो संख्याओं के बीच है जो संबंध है वो पूर्ण धनात्मक है, तो जो उसका जो प्रदर्शन है वो इस तरह से जो क्या है यहाँ पे किया जाता है। संबंध अगर क्या है पूर्ण धनात्मक हो और अगर ऋणात्मक हो तो उसको इस तरह से प्रदर्शित किया जाता है, और अगर केवल धनात्मक सहसंबंध हो तो इस तरह से प्रदर्शित किया जाता है जैसा थर्ड में दे रखा है। और अगर उनमें जो क्या है आपस में जो संबंध है वो ऋणात्मक सहसंबंध है तो इस तरह से प्रदर्शित किया जाता है। और अगर उनमें जो क्या है किसी भी तरह का संबंध नहीं होता है या सहसंबंध का अभाव पाया जाता है तो जो ये जो है नंबर फाइव वाला जो है स्क्वायर जो है इस तरह से जो क्या है हम उसको क्या है प्रदर्शित करते हैं। इसमें क्या है भाई सहसंबंध का अभाव है। तो दोस्तों ये हमारा आज का वीडियो था। वीडियो पसंद आएगा तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक शेयर करें। आज जो मैंने ये जो है मैंने जर्नली आपको बताया, बाकी अगर आप इसको डिटेल में करोगे तो इसमें बहुत टाइम लगता है। जैसे लॉरेंज कर्व हो गया, स्टैंडर्ड डिविएशन हो गया, मीन डिविएशन हो गया, स्पीयरमैन और कार्ल पियर्सन की जो क्या है ये जो विधियाँ हैं इसमें जो करने में तो क्या है एक एक क्लास या एक एक वीडियो जो है अलग से बनेगी, उसको मैं बना दूंगा। ये थोड़ा आप जनरली नोट कर लो, क्योंकि अगर आपको थोड़ा जनरली पता होगा तभी आप इसको क्या है डिटेल में भी क्या है समझ पाओगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.